Hello friends, welcome to my channel DS Gyan Drishti. आज का जो मेरा वीडियो है क्लास दसवीं का जो हिंदी है गद्य भाग, उसका जो तीसरा चैप्टर है भारत से हम क्या सीखे, इस पाठ से संबंधित 25 VVI वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के ऊपर आधारित है, जो आगामी 2024 के दसवीं के बोर्ड परीक्षार्थियों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिए। साथ ही इस चैनल पर आप पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें, जिससे जो भी वीडियो बनाऊँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। और पहला प्रश्न है कि भारत से हम क्या सीखे क्या है। ऑप्शन है ए कहानी, बी भाषण, सी यात्रा वृत्तांत या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, यात्रा वृत्तांत है भारत से हम क्या सीखें। प्रश्न संख्या दो है, भारत से हम क्या सीखें के लेखक कौन है। ऑप्शन है A Max Muller, B doctor Bhawani Shankar Dwivedi, C Ramvilas Sharma या डी महात्मा गांधी। तो इसके जो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, मैक्स मूलर। प्रश्न संख्या तीन है, मैक्स मूलर का जन्म कहाँ हुआ था। मैक्स मूलर का जन्म कहाँ हुआ था। ऑप्शन है A Ratna Park Nepal, B Dessau Germany, C Washington America या डी दिल्ली भारत। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, डेसाउ जर्मनी। प्रश्न संख्या चार है, मैक्स मूलर का जन्म कब हुआ था। ऑप्शन है ए छः सितंबर अठारह सौ तेईस को, ऑप्शन बी है छः अक्टूबर अठारह सौ तेईस को, ऑप्शन सी है छः नवंबर अठारह सौ तेईस को और ऑप्शन डी है छः दिसंबर अठारह सौ तेईस को। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, छः दिसंबर अठारह सौ तेईस। छः दिसंबर अठारह सौ तेईस को हुआ था। प्रश्न संख्या पाँच है, मैक्स मूलर ने सर्वविध संपदा और प्राकृतिक सौंदर्य से परिपूर्ण किस देश को माना है। ऑप्शन है ए जापान को, बी श्रीलंका को, सी भारत को या डी कनाडा को। तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन सी हो जाएगा, भारत को। प्रश्न संख्या छः है, मैक्स मूलर कौन सी भाषा में बाल्यकाल में ही निपुण निपुण होकर कविता लिखने लगे थे। ऑप्शन है A Sanskrit, B Latin, C अंग्रेजी या डी अमेरिकन।
तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, लैटिन। प्रश्न संख्या सात है, मैक्स मूलर ने संस्कृत भाषा का अध्ययन कौन सा विश्वविद्यालय में आरंभ प्रारंभ किया? ऑप्शन है ए लिपिन लिपजिंग विश्वविद्यालय, बी कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय, सी लंदन विश्वविद्यालय या डी ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, लिपि लिपजिंग विश्वविद्यालय। प्रश्न संख्या आठ है, मैक्स मूलर ने हितोपदेश का अनुवाद कौन सी भाषा में करवाया? ऑप्शन है ए अंग्रेजी, बी उर्दू, सी जर्मन या डी फ्रांस। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, जर्मन। प्रश्न संख्या नौ है, मैक्स मूलर ने मानव सभ्यता को मूल स्रोत किसे कहा? मैक्स मूलर ने मानव सभ्यता का मूल स्रोत किसे माना? ऑप्शन है ए भौतिक ज्ञान को, ऑप्शन बी है पाश्चात्य सभ्यता के ज्ञान को, सी वैदिक तत्व ज्ञान को या डी विश्व इतिहास के ज्ञान को। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी हो जाएगा, वैदिक तत्व ज्ञान को। प्रश्न संख्या दस है, रानी विक्टोरिया द्वारा प्रदत्त कौन सी पदवी को मैक्स मूलर ने तुच्छ समझकर वापस कर दिया? ऑप्शन है A knight, B general, C sir या डी किंग। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, नाइट। प्रश्न संख्या ग्यारह है, मानव मस्तिष्क की उत्कृष्टतम उपलब्धियों का प्रथम साक्षात्कार किस देश ने किया है? ऑप्शन है ए ए रूस, बी जापान, सी भारत या डी अमेरिका। तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन सी हो जाएगा, भारत। प्रश्न संख्या बारह है, प्राचीन वैदिक देवत्व विज्ञान के कारण किस विज्ञान को नया स्वरूप प्राप्त हुआ है? <clears throat> ऑप्शन है ए जीव विज्ञान, बी भौतिक विज्ञान, सी ज्योतिष विज्ञान या डी देवत्व विज्ञान। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, देवत्व विज्ञान। प्रश्न संख्या तेरह है, निर्वंश विद्या का शब्दार्थ है। निर्वंश विद्या का शब्दार्थ है। ऑप्शन है ए काव्यशास्त्र, बी व्याकरण शास्त्र, सी प्राणी शास्त्र या डी मानव शास्त्र। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, मानव शास्त्र। प्रश्न संख्या चौदह है, भाषा विज्ञान के द्वारा भाषा के संदर्भ में अब तक जो निष्कर्ष निकाला गया है उसमें कौन सी भाषा सबसे अहम है?
ऑप्शन है ए अंग्रेजी, बी ग्रीक, सी संस्कृत या डी लैटिन। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, संस्कृत। प्रश्न संख्या पंद्रह है, संस्कृत के साहित्य का विस्तार लगभग कितने लंबे काल तक है? ऑप्शन है एक हज़ार, ऑप्शन बी है दो हज़ार, ऑप्शन सी है तीन हज़ार, ऑप्शन डी है चार हज़ार। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, एक हज़ार। प्रश्न संख्या सोलह है, प्राच्य का अर्थ है। प्राच्य का अर्थ है। ऑप्शन है ए पाश्चात्य, बी पूर्वी, सी बाद या डी आधुनिक। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, पूर्वी। प्रश्न संख्या सत्रह है, दापिस क्या है? प्रश्न संख्या सत्रह है, दापिस क्या है? ऑप्शन है एक धार्मिक ग्रंथ, बी सोने का प्राचीन कालीन सिक्का, सी एक देवता या डी चांदी का प्राचीन कालीन सिक्का। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, सोने का प्राचीन कालीन सिक्का। प्रश्न संख्या अठारह है, शाहनामा का रचना काल है। शाहनामा का रचना काल है। ऑप्शन है ए सातवीं आठवीं सदी, बी दसवीं ग्यारहवीं सदी, सी चौथी पाँचवीं सदी या डी पाँचवीं से छठी सदी। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, दसवीं से ग्यारहवीं सदी। प्रश्न संख्या उन्नीस है, मुंडा किस देश की जनजाति है? मुंडा किस देश की जनजाति है? ऑप्शन है ए मंगोल, बी चीन, सी नेपाल, सी या डी भारत। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, भारत। भारत में झारखंड में यह जनजाति मुख्य रूप से पाई जाती है। प्रश्न संख्या बीस है, भारत से हम क्या सीखे पाठ में नए सिकंदर विशेषण किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? ऑप्शन है ए भारत के वीरों के लिए, बी युवा अंग्रेज अधिकारियों के लिए, सी यूरोप के वीरों के लिए या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, युवा अंग्रेज अधिकारियों के लिए नए सिकंदर विशेषण का प्रयुक्त हुआ है इस पाठ में। प्रश्न संख्या इक्कीस से किसे वाराणसी के पास सोने के सिक्कों से भरा एक घड़ा मिला था? ऑप्शन है ए वारेन हेस्टिंग्स को, बी विल्हेम मुलर को, सी फ्रेडरिक मैक्स मुलर को या डी इनमें से कोई नहीं।
तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, वारेन हेस्टिंग को। प्रश्न संख्या बाईस है, वारेन हेस्टिंग था। ऑप्शन ए है फ्रास, फारस का राजा, बी भारत का गवर्नर जनरल, सी महान दार्शनिक या डी प्रसिद्ध समाज सुधारक। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, भारत का गवर्नर जनरल। प्रश्न संख्या तेईस है, लोटो का संबंध किस देश से है? लेटो का संबंध किस देश से है? ऑप्शन है ए इटली से, बी स्पेन से, सी भारत से या डी यूनान से। तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, यूनान से। प्रश्न संख्या चौबीस है, भारत का अग्नि शब्द लैटिन में किस रूप में मिलता है? भारत का अग्नि शब्द लैटिन में किस रूप में मिलता है? ऑप्शन है ए एग्निस, बी आग्निस, सी इग्निस या डी ओग्निस। तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन सी हो जाएगा, इग्निस। प्रश्न संख्या पच्चीस है, भारत से हम क्या सीखे आलेख का हिंदी भाषा में रूपांतरण किसने किया है? ऑप्शन है ए मैक्स मुलर ने, बी डॉक्टर भवानी शंकर ने, डी बी डॉक्टर भवानी शंकर द्विवेदी ने, सी रामविलास शर्मा ने और डी महात्मा गांधी ने। तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन बी हो जाएगा, डॉक्टर भवानी शंकर द्विवेदी ने। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो जो आधारित था हिंदी, जो वर्ग कक्षा दसवीं का जो हिंदी है उसका गद्य भाग, उसका जो तीसरा चैप्टर है भारत से हम क्या सीखें, इस पाठ से संबंधित 25 VVI वस्तुनिष्ठ प्रश्न और उसके आंसर पर आधारित था। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें, साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो thank you for listening and watching.